ओम नमः शिवाय। हरियाली तीज, जी हाँ, हरियाली तीज सुनते ही मन में ताजगी आ जाती है। बहुत ही पावन त्यौहार है। हमारी माताएं बहनें इस त्यौहार को मनाती हैं। चूँकि भगवान शिव का और माता पार्वती का पुनर्मिलन हुआ था इस दिन, इसीलिए ये बहुत ही खास दिन होता है। और इस त्यौहार को मनाने का खास उद्देश्य भी है और ख़ास तरीका भी है। पूरी धरा पर यानी कि प्रकृति हरी भरी हो गई रहती हैं, बारिश का मौसम स्टार्ट हो चुका रहता है, इस वजह से धरती पर हरियाली छाई होती है। बहुत ही मनोहर दृश्य होता है और इसी बीच में मनाई जाती है हरियाली तीज। लेकिन इसकी कुछ विधियां हैं, कुछ नियम हैं और क्यों मनाया जाता है, ये खास बात क्या है, ये सब कुछ आपको इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। लेकिन आप सभी माता पार्वती और भगवान भोलेनाथ को याद करते हुए एक बार कमेंट में लिख दीजिए ओम नमः शिवाय और वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे बढ़ते हैं और जानेंगे हम सभी इस वीडियो में शुभ मुहूर्त और तारीख क्या है। जी हाँ, इस साल हरियाली तीज जो है वो कब आपको मनानी है, बहुत खास है क्योंकि 6 और 7, जी हाँ, 6 अगस्त को मनाना है या 7 अगस्त को, ये कन्फ्यूजन भी है। तो ये कन्फ्यूजन भी मैं आपकी इस वीडियो में दूर कर दूंगा, तो इसीलिए इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा। हरियाली तीज खास बात क्या होती है इसकी, इसे श्रावणी तीज भी कहा जाता है। श्रावण महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को इसको मनाया जाता है। हमारे अंग्रेजी कैलेंडर के अनुसार हरियाली तीज जुलाई या फिर अगस्त के महीने में हर साल आता है। हरियाली तीज मुख्यतः महिलाओं का पर्व है। सावन के महीने में जब पूर्ण धरा पर हरियाली की चादर बिछी रहती है, प्रकृति के इस मनोरम क्षण का आनंद लेने के लिए महिलाएं झूले झूलती हैं, लोकगीत गा करके उत्सव मनाती हैं। हरियाली तीज के अवसर पर देश भर में कई जगह मेले लगते हैं, कजरी गाई जाती है और माता पार्वती की सवारी धूमधाम से निकाली जाती है। सुहागन स्त्रियों के लिए हरियाली तीज पर्व बहुत मायने रखता है क्योंकि सौंदर्य और प्रेम का ये उत्सव भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। हमारे भोलेनाथ जी का पुनः मिलना हुआ था माता पार्वती से। हरियाली तीज पर होने वाली परंपरा के बारे में थोड़ा जानते हैं। हरियाली तीज से एक दिन पहले सिंजरा मनाया जाता है। इस दिन नवविवाहित लड़की जो होती है उसके ससुराल से वस्त्र, आभूषण, श्रृंगार का सामान, मेहंदी और मिठाई भेजी जाती है। इस दिन मेहंदी लगाने का विशेष महत्व है। महिलाएं और युवतियां अपने हाथों पर तरह तरह की कलाकृतियों में मेहंदी लगाती हैं। इस दिन पैरों में आलता भी लगाया जाता है। ये महिलाओं की सुहाग की निशानी होती है। हरियाली तीज पर सुहागन स्त्रियां सास के पांव छू करके उन्हें सुहागी देती हैं। यदि सास न हो तो जेठानी या फिर किसी अन्य वृद्धा को दी जाती है। इस दिन महिलाएं श्रृंगार और नए वस्त्र पहन करके मां पार्वती की पूजा करती हैं। हरियाली तीज पर महिलाएं और युवतियां खेत या फिर बाग में झूले झूलती हैं और लोकगीत पर नाचती भी हैं। जी हाँ, नाचती हैं और गाती हैं। कजली गाई जाती है, बहुत ही प्यारी होती है। हरियाली तीज की पूजा की विधि भी बहुत खास है, इसे समझना भी जरूरी है। बोलिए प्रेम से पार्वती मैया की जय। शिव पुराण के अनुसार हरियाली तीज के दिन भगवान शिव और माता पार्वती का पुनर्मिलन हुआ था, इसीलिए सुहागन स्त्रियों के लिए इस व्रत की बहुत महिमा है। इस दिन महिलाएं महादेव और माता पार्वती की पूजा अर्चना करती हैं। हरियाली तीज के पूजन की विधि समझ लेते हैं। फिर इस दिन आपको सबसे पहले तो साफ सफाई करके घर को तोरण मंडप से सजाना है। एक चौकी पर मिट्टी में गंगाजल मिला करके शिवलिंग, भगवान गणेश, माता पार्वती और उनकी सखियों की प्रतिमा बनानी है। मिट्टी की प्रतिमा बनाने के बाद देवताओं का आवाहन करते हुए षोडशोपचार पूजन करना है। हरियाली तीज व्रत का पूजन रात भर चलता है। इस दौरान महिलाएं जागरण और कीर्तन भी करती हैं। अब तीन बातों का त्याग करना होता है, एक प्रण लेना होता है इस हरियाली तीज के दिन। क्या लेना होता है? हरियाली तीज पर हर महिला को तीन बुराइयां छोड़ने का संकल्प लेना चाहिए और पति को भी। क्या? तो पति से छल कपट नहीं करना चाहिए, पति को पत्नी से छल कपट नहीं करना चाहिए, झूठ और दुर्व्यवहार यानी कि अपशब्द नहीं बोलने चाहिए, पति को पत्नी को नहीं बोलना चाहिए, पत्नी को पति को नहीं बोलना चाहिए। पर निंदा यानी कि दूसरों की बुराई करने से पति पत्नी को बचना चाहिए और एक दूसरे की बुराई किसी अन्य से नहीं करनी चाहिए। हरियाली तीज का पौराणिक महत्व क्या है? तो हमारे हिंदू धर्म में पर्व और त्योहार का पौराणिक महत्व होता है और उससे जुड़ी कोई रोचक कहानी या फिर कथा भी होती है। हरियाली तीज उत्सव को भी भगवान शिव और माता पार्वती के पुनर्मिलन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। पौराणिक मान्यता के अनुसार माता पार्वती ने भगवान शिव को पति के रूप में पाने के लिए कठोर तपस्या किया था। इस कड़ी तपस्या और 108वें जन्म के बाद माता पार्वती ने भगवान शिव को पति के रूप में प्राप्त किया। कहा जाता है कि श्रावण महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को ही भगवान शंकर ने माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार किया। तभी से ऐसी मान्यता है कि भगवान शिव और माता पार्वती ने इस दिन को सुहागन स्त्रियों के लिए सौभाग्य का दिन होने का वरदान दिया। इसीलिए हरियाली तीज पर भगवान शिव और माता पार्वती का पूजन और व्रत करने से विवाहित स्त्री सौभाग्यवती रहती है और घर परिवार में सुख समृद्धि आती है। साथ ही साथ जिनकी शादी नहीं हुई है उनको अच्छा घर और वर मिलता है, उनका जीवन सुखमय गुजरता है। खास करके ये पति पत्नी के प्रेम को दर्शाने वाला त्यौहार है, क्योंकि माता पार्वती ने भगवान शिव को प्राप्त करने के लिए सोचिए 108 जन्मों तक का इंतजार किया, साथ ही साथ कठोर तपस्या किया, घोर तपस्या किया। इसके बाद भगवान भोलेनाथ से उनकी शादी हुई। बोलिए प्रेम से माता पार्वती की जय। प्रेम से बोलिए एक बार ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। आप सभी कमेंट में भी ओम नमः शिवाय, ओम पार्वती पतये नमः जरूर लिखिए कमेंट में। और मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, लेकिन साथ ही साथ आपको कंफ्यूजन जो दूर करना था अब वो कंफ्यूजन दूर कर लेते हैं कि 6 अगस्त को है या फिर 7 अगस्त को इस बार, यानी कि 2024 में ये त्यौहार। तो 6 अगस्त को चूंकि सात बजकर के चौवन मिनट पर संध्या में तृतीया तिथि आरंभ हो रही है और हमारा शास्त्र जो है वो उदया तिथि को लेता है, इसीलिए 6 को न मना करके 7 अगस्त को हमें मनाना है। क्या? यानी कि हरियाली तीज का त्यौहार। जी हाँ, 7 अगस्त को आपको ये त्यौहार मनाना है। ये आठ बजकर के आठ मिनट पर तृतीया तिथि का समापन होगा, लेकिन सुबह में रहेगा क्योंकि पहले से ही स्टार्ट हो गया रहेगा। जैसा कि मैंने आपको बताया 6 तारीख को ही संध्या में स्टार्ट हो जा रहा है, तो इसलिए आपको 7 तारीख को ये त्यौहार मनाना है और 8 तारीख को पारण करना है। बहुत ही पावन त्यौहार है। आप सभी को कुछ खास याद हो अपने मन में इस त्यौहार को लेकर के, पति पत्नी का एक दूसरे को सम्मान को लेकर के सम्मान करना चाहिए। त्यौहार करने का मतलब यही है, व्रत करने का मतलब यही है कि पति पत्नी एक दूसरे का सम्मान करें। नहीं तो व्रत कर रहे हैं और सम्मान नहीं कर रहे हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है कि आप लड़ रहे हैं। बहुत आपका रिश्ता मधुर होता है इससे। तो उम्मीद है कि वीडियो बहुत पसंद आई होगी। आप देख रहे हैं JIWAN JINE KI KLA SPIRITUAL channel. मैं सोनू आप सभी से इस वीडियो से विदा लेता हूं, लेकिन ऐसी ही नई जानकारीपूर्ण वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और वीडियो को अब तक लाइक नहीं किए हैं तो क्या इंतज़ार, लाइक कर दीजिए। वीडियो अच्छी लगी है तो मिलते हैं आपसे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें, प्रेम से बोले हमारे साथ ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।